एक तरफ दुर्गा पूजा का पर्व चल रहा है तो वहीं दूसरी और अब चुनावी पर्व को लेकर चहल पहल शुरू हो गई है आपको बता दे कि जारखन में विधान सब चुनाओं की खोशना बस अब कुछी दिनों में कर दी जाएगा और उसको लेकर तमाम पार्टी जो हैं अब काफी ज्यादा एक्टिव हो गए हैं अब धीरी दिर अपने प्रत्याशियों के नाम की घोशना की जारी और सती साथ ये भी चानने का प्रयास करेंगे कि आकर कितने सीटों पर इनकी पार्टी लड़ने को इस बार तयार है पहले आप तमाम मीडिया के साथी हमारे भाई हमारी बहन आप सभी का नमस्कार जोहार आदाप आज के प्रेश कॉन्फरेंस का उत्देश जारखन्ड लोकतांत्रिक क्रांतिकारी मोर्चा अपनी दूसरी सूची जारी करने जा रही है और आज के माध्यम से दूसरी सूची जारी की जाएगी और साथी साथ राज्य को ज्वागामी बिधान सभा का चुनाव होगा उसको लेकर आपके माध्यम से उनसे एक अपील उन्हें एक संदेश होगा किस बार युवाओं को जारखन्ड लोकतांत्रिक क्रांतिकारी मोर्चा के नेत्रित को एक बार अफसर दे जो सिडूल ट्राइब के लिए अरक्षित है राची जिला और साउथ छोड़ा नागपुर का पाठ है गुना भगत जी वहां के परत्यासी है तुन्डी बिधान सभा जोकी चर्चित बिधान सभा है जोकी वो बिधान सभा मेरी है लेकिन दुम्री मेरा डेमांड हुआ तो अगर दुम्री की जन्ता ने मुझे डिमांड किया है तो तुन्डी बिधान सभा मोतिलाल मेरी के लिए धनवार से राजदेश रतन जी होंगे राजदेश, धनवार, कोड्रमा, राजदेश रतन, कोड्रमा से हमारे पाटी के और एक नामी चेहरे बड़े नेता का सकते हैं, पाटी को पाध्यक्ष, आंदरुनकारी, छात्र नेता मनो जी यादव जी होंगे, बरी से क्रिशना यादव जी हमारे परत्यासी हैं, बरकठा से महेंदर परसाद मंदल जी हमारे परत्यासी हैं, हजारी बाग सदर से बरकथा से महैंद्र परसाद मंडल हजारी बाग सदर से उदई कुमार महता जी हमारे परतियसी है डाल्टन गंज पलामू से अनीकेट महता गोड़ा से परिमल ढ खाकूर प्रत्यासी हैं गांडे से हमारी अकील अक्तर और प्रिज्वान जी प्रत्यासी है तो इसको फिर ध्यान से रखेगा क्यों हमारे पार्टी के एक अस्तम्भ हैं और आपको आपके सवाल से पहले यह मुत्तर देना चाहेंगे उन पर जो एका जांस कमिटी वैठी थी उस जांस कमिटी की रिपोर्ट दो दिन पूर्व उनको बाइपोस्ट परधान मास जी ने भेज दिया है और उस रिपोर्ट में यह पाया गया कि उनके जो साथी थे वह दोसी पाये गए रिजवान जी का सवस्त तव्यत ठीक नहीं था वह संथाल प्रगणा के दोरे से अपने कारिक्रम को छोड़ कर घर लोट रहते हैं और वह गाड़ी के अंदर निंद्रा की अवस्था में थे लेकिन उसी बीच गाड़ी रुकी तो कुछ लोगों ने पता नहीं उनके मन में कैसा क्यूं हाया उनके ड्राइबर और एक साथी ठें जिन्हों ने ये बात ड्राइबरों से बास्चीद की थी इस बिसे पर और बिल्कोल ग्रामीनों की राय और फिड़े लेक्स घिरें पता चला फिनमीं रिजवान जी गाड़ी से उतले ही नहीं जानकारी उनको नहीं थी है उनका नाम सहजाद सहजाद जी है और उनको पाड़ी से निलंबित कर दिये हैं वह हमारे उस अंगठन बने नहीं रहेंगे तो रिजवान जी को क्लिन मिला है हलांकि वह पदमुक्त रहेंगे चुकि उस गाड़ी में किसी परकार की कोई सभागिता नहीं रहें तो वह पाड़ी के बड़े नेता है उन्होंने डीमांड उनको गांडे विदान सभा चुकि एक बहुत बड़ी चर्चित सीट रहेंगी धारखंड की और हम लोग न चर्चा होना चाहिए तो रिजवान और अक्री लगतर जी गांडे विदान सभा से हमारे परत्यासी होंगे धनबाद से सपनकुमार मोदक जी हैं जो धनबाद सहर सदर से हमारे परत्यासी होंगे खरसमा सीट से पांडोराम हाइबरू ये सिडूल ट्राइब के लिए मनोज कुमारी होंगी यह हमारे आज के परत्यासियों की सुच्छी है आज कुल हो गया एक दो तीन चार पांट छे साथ आठ नो दस एगारव बारव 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 दो चोड़ हो सब्सक्राइब कर देंगे तुंडी से मोतिलाल मैतो धनवार से राजदेश रतन कोडरमा से मनोज कुमार यादव, बरही से क्रिशना यादव, बर्खठा से महंद्र प्रशाद मंडल, हजारी बग सदर से उदय महता, डाल्टन गंज से अनिकेत महता, गोड़ा से परिमल ठाकूर, गांडे से अकिल अक्तर और प्रिजवान, धनवाद से सपन कुमार मोदा, खरसमा से पांडूराम हाइबरू, आसिंदरी से उसा देवी, बोकारो से सरोज कुमारी, सवाल को रिपीट किजिए, मोडन भारत में रहते हैं, और हम लगता है कि हमलोग सायद सती पर्था के हाँ, जितने लोग बैठे हैं, सती पर्था के हमलोग बिरोधी हैं, तो सती पर्था में क इस घटना की जानकारी थी, क्या उनकी सहमती थी, तो आसिस महतों के कारे से हम उसा महतों का मुल्यांकर नहीं कर सकते हैं, दूसरी बात आपको बता दे, संगठन में आसिस महतों का परिशे उसा महतों से था, उसा महतों से आसिस महतों जी का परिशे नहीं था, तो इस बात को बिल्कुल आप मैं क्लियर करना चाहूंगा कि उसा मातों से उसा देवी जी के कारण ही अम लुण को जानते थे और उनको पाटी में रखा था बिल्कुल उनके कारण नो डाउट जो भरम फैला उससे हमें राजितिक नुक्सान हुआ खासकर गृड़ी लोग सवा मुझे र बहार आई थी आलोचनाओं को साहा महिला होने के करण बहुत सारा समस्याओं का सामना करना पड़ा अपने बच्चों को छोड़ा अपने पती से भी उनका बहुत बार मन मुटाओ रहा इसके बाद भी पाटी का संगठन के लिए लगातार कारी की और हमें लगता है कि मानो स स्रिंखला से पहले से हमारे साथ उसमेन देवी मानो शरिंखला से पहले से हमारे साथ हैं अता उनकी वि Kristen पर उनकी कर्मनिष्टा कर्मने लग हो सकता है यहाहि Alcohol डid से मुस्लिम समुदाय को जयल केम ज़्यादा डिकर देगी टुंडी हम लोग एक बहतरिन सीट है इस सीट को हम लोग आगे भी बहतर करेंगे और जहां तक मोतिलाल जी का प्रस्ण है वह पार्टी के दूसरे नामचिन चेहरे हैं जिन्होंने लगातार धाय सालों से पौने ती चेत्र के हैं तो टुंडी से उनको सम्वान मिलेगा और मेरे घर से लड़ेंगे संगठन में अक्टिव हैं हलांकी महिला होने के कारण संगठन की गति वीदियो में आपने उनको कभी देखा नहीं होगा लेकिन तमाम आंदोलन में लगातार रही है आपने वाच नहीं क्या उनका सबसे खास यो काम रहा वो पाटी रजिस्टेशन पाटी रजिस्टेशन का काम उनके ही नेत्रूत में किया गया है अगर आज पाटी हमारा रजिस्टेशन है तो उसमें सरोज कुमारी जी का योगदान है नहीं तो हम लोग इस बार के भी जो सत्तर विधन सभा में ल अपन योगदान है और उसी कारी के कारण उनको बुकारों से परत्यासी बनाया गया है पिछली बार हम लोगों ने जो भूल की थी चुकि चुनाव बेशक केडर जिताते हैं बूत मेनेजमेंट जिताती है लेकिन हम लोगों ने केबल अपने कारीक्राम में ध्यान दिया था इतना कारीक्राम हुआ इतना कारीक्राम हुआ कि कभी हम लोग को वार रूम में बैठने का उफसर नहीं मिला कभी अपने कारीकरतां से मिलने का उफसर नहीं मिला पर उस शोप AH Reelion के साथ-साथ-सा-सथ-स-कारीकृतou पर्टी के केंद्र अधिश होने के नाते पाटी का जो निर्देश है मुझे लेकर दो परतियास दो जगा से हमाँ परतियासी होंगे और दूसरे सीट कहां से होंगे इसकी घोशना प्रेस कॉंफरेंस के माध्यम से करेंगे तीसरी चोंथी सुची तक हम लोग कर देंगे समाजिक नियाय के पख़दर हैं हर एक छोटी सी आयू में मैंने तो लोगसभा सही परियास किया है कि समाजिक समाजिक नियाय को साधा जाए आज ही मैंने जो चोदो परतियासी कि मैं सूची लेकिया हैं आई भुडमी बर्ग से हैं यांदो बर्ग से हैं Plamma से हैं मुत्रीं परिये तो हर एक बर्ग हर Сमुधाई को झागी दारी देने का लोग जानना चाहते हैं आप भारत देश एक ऐसा देश से जहां हर चीज की गण्णा है तो गण्णा से किसी को प्रहेज नहीं होना चाहिए लेकिन सब जानना लेकिन आगला लिस्ट हमें लगता है कि आज रात को भी हो सकता है कल सुबह भी हो सकती है परियास करेंगे दुरगा-पुजा-दसमी तक सारे सीटों की घोसना कर दी जाए ताकि हमारे पर्तियासी हैं उनको परियाब समय मिल जाएगा चुनाव लड़ने के लिए निवटने के लिए तई अधार पर रहे हैं कि हम परसो साहेब गंज में थे मैं अगली सुबह हजारी बाग में थे अगली उसकी रात को राची में और आज हम धनबाद में यानि भारत में अपनी बड़ाई और प्रणसा नहीं कर रहा हूं बारत में कोई लीडर इतना मेहनत खिलाल बर्तमान में नहीं कर रहा है संथाल का द्रिश्य तो आपके सामने हैं अधर निया बंधों संथाल जब हम गया थे धनबाद से गाड़ी में बैटके अपने दोस्तों के साथ हम लोग यहीं चर्चा किए कि वाई लोग सुनने आएंगे की नहीं आएंगे अगर नहीं आएंगे तो उनको बोलिएगा कि बं अध्भुद दृष्य था जर्मुंडी में और दोनों सीमावर्ती छेत्र हैं तो पाटी ने मुझे पिछला बारी कहा था कि जिस सीटों पर हम लड़ेंगे उसमें प्रभाव कुछ ज्यादा बढ़ता है हाँ संभाविस सीट हमारी रह गई घोमिया बैरमो मंडु बाग मारा परिस्तितियां से लिए बाग मारा में जुल्म और अंभ्याई की प्रकास्टा देखने को मिल रही है परिस्तितियां बन रही है तो ऐसा रहा तो बागमारा पर भी विचार किया जाएगा उत्तर हम पिछले प्रेस कॉंफरेंस में दे दिए हम तो चाहें कि उनको बदाई देते हैं और चुनाव लड़े क्या पार्टी के लिए मुसीबत बन सकती है ने उनको कहा है उनसे बात्तित होती है कि थोड़ा अच्छे नेता हैं उमीद करते हैं प्रभावी रहेंगे सब्सक्राइब सब्सक्राइब लड़ेंगे अगर वह समयधानिक द्रिष्टी कोन से जारखन की सीमा में है भगोलिक शीमा में है तो बिल्कुल जो लोग ऐसा कहते हैं वह गलत है हमारी पार्टी में बिल्कुल ऐसा कोई बात नहीं है सब्सक्राइब लड़ने की तैयारी में लेकिन आज उन्होंने ये भी ऐलान किया है कि बहुत जल शायद वो एक और सीट से लड़ने की तयारी कर रहा और उसके लाम की भी घोशना करें अब देखते कि आने वाले समय में क्या कुछ फैसला लिया जाता लेकिन फुलाल इस सब्सक्राइब के तमाम अब्डेट्स में आप तर पहुंचाते रहेंगे अपने से होगी संतोष के साथ शाम भावी सिंग्दनीउस को जन्वार